कि गुस्सा तो होंगे यही तुम, क्लब ने है ना कि मारा ध्याद, वहाँ तुम्हारी संतुजी है, जो तुम्हें कभी भाव नहीं देती, तुम भी जाना चाते थे साड़ी पहन कर, मतलब अच्छा अच्छा बन कर जाना चाते थे, लेकिन नहीं जहां पाए, इसलिए तु वहाँ सब्सक्राइब कर दो तुम्हारा मन कौन सा यहां पर है, तुम्हारा तन खाली यहां पर है, तुम्हारा भी बन वही पर ना, कलब मैसेज से विचर रहा है, मीरा मेडम के पीछे, बत यारा हमारा मन वहाँ गया है, कलब है मुझे, कुबूल है मुझे, कुबूल है म अच्छारा देख पाता, काश मैं मीराजी के साथ होता रूख बिलोटे, रूख कुछ करते हैं तो क्या करेंगा निठले? यह कारेंगा यह कोबेडी फिल्म ही देखते हैं इस उस्तरा छिलका है रूख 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 बिलोटे ऐसा हो सकता है? हो सकता है, हो सकता है Santosharma बॉब स्कॉट को फोन कीजिए, कहा है वो? उन्हें बोलिये जल्दी आये, बॉब डूंड़े और उसे दिफ्यूस करें उसकी कोई सरुवरत नहीं है मादम सर मैं बॉब डिफ्यूस कर सकती हूँ क्या? का बात है, बॉब स्कॉट का भी लॉकरी खाईगी है करिश्मा सिंग, प्लीज मीरा, जल्दी से जल्दी बॉब ढूंड़े और इसूस कीजिए प्लीज को की मैंडम सर मैंडम सर, सुनिए तो बॉब के बीप की आवाज आ रही है नहीं, यह बॉब के बीप की आवाज नहीं है यह का बोल रही है, यह भर्वाएगी सबको हम बता रही है यह एक मिनटकरिशमा सिंग मेरा बिल्कुल सही कह रही है यह बॉम की बीब की आवाज नहीं है यह कुछ और ही चक्कर है जल्दी जल्दी ढूंडिये बॉम यह थो कोई मामुली सी डिजिक्टल वाच लग रही है सॉरी सॉरी मैंने कुछ नहीं करें किसके कहने पर किया यह सब अमाओ सुना हमारा बात हमारा खोपडी ना पहर से बहुत सादा तापा हुआ है किसी और का गुस्साम किसी और पर निकाल देंगे इसलिए जो सीधा सीधा पूछ रहे हैं उसका सीधा सीधा जवाब देना वरना ऐसा मारना शुरू करेंगे कि बंद नहीं होंगे समझे क्या है यह गोरक धंदा किसके कहने पर किया यह सब क्या नोटंकी बाद ही चल रही है यह बताओ हमको नाम लो उसका अरे अरे ओफिसर एक मिनिट अब इस बिचारे से क्यों पूछ रही हैं यह बिचारे तो सरफ एक नौकर है यह उतना ही करेगा जितना इसे कहा जाएगा ऐसा करने के लिए इसे मैंने ही कहा था आप लोगों ने मेरे पास कोई चोईस ही नहीं छोड़ी अपना लॉजिक और पॉइंट प्रूफ करने के लिए जब मैंने कहा था कि हमारे पब में साड़ी is not allowed उसका यही रीजन था आप लोग एक बात बताईए खुदा नखास्ता अगर भगवान न करे कल को इनी में से किसी एक औरत के साथ ऐसा ही कोई हाथसा हो जाता तो अपनी जान बचाने के लिए क्या वो साड़ी में लपेट के यहां पे घूमती रहती जो सुंदर सुंदर साड़ी हैं वो पहन के आएंगे ना उसी साड़ी में वो गिरते पढ़ते रह जाएंगे तो ऐसी सिचुएशन में क्या वो अपनी जान बचाए या फिर अपनी साड़ी संभालेंगे हरे आप लोगी सोचिए उन ओड़ों के लिए साड़ी उनी का कफन बन जाएगी तो उनी की सेफटी के लिए मैंने ये सब चीजें की मिसिस मलखानी आप जानती है अपने जो कुछ भी किया उसके लिए उसके लिए आपको सजा मिल सकती है हसीना मेडम आप हमें पहले ये बात बताईए कि क्या आप अपने ऑफिसर की बात से सहमत है उनका कहना है कि साड़ी का बहन सही है आपका क्या कहना है हरे आप इन से क्या पूछ रही है मैं आपको बताती हूँ हमारे पब में आने वाली फीमेल गेसलिस के लिए हम लोगों ने ये रूल बनाया था उनकी सेफटी के ध्यान में रखते हुए हरे एक बात बताएए इतनी सी बात के लिए इतना बड़ा अंगामा हरे भई सीधी सीधी बाते आना है तो आओ नहीं आना है तो मत आओ लेकिन इतना बड़ा बबाल करने की क्या ज़रूरत है देखिये न पताने क्यों ये मईला थाने वाले हमारे हाथ दूख के पीछे पड़ गए है केस क्लोजड देखा आपने है नही मैडम सर केस क्लोजड नहीं हो बल्कि और बढ़ गया है पहले बात सिरफ पप के निएम का था लेकिन अब बात ओरतों के स्वाभिमान का अगया मैडम सर ओरतों की साडी पर बैन मतलब अपने ही देश पर अपने ही संस्क्रिती पर आण अपने ही घर में अपना ही हार क्या? साडी पे बेहन? मेडम साडी पे बेहन? ने, ने, ऐसा नहीं होना चए़े मीरा जी पे साडी चितनी अथी लिखती है तुम पर भी अच्छी लगीगी, बिल्लू मेडम से यह संस्कृती नहीं है एंडलिस इंसानी चोचले प्रूव हो चुका है कि साड़ी पहन के एमरजेंसी सिचुएशन में भागना जान बचाना नॉट पॉसिबल इसलिए ऐसी जगाँ पे साड़ी बैन राइट डिसेजिजिन फिर भी ये कह रही है कि साड़ी बैन गलत है हुबन एगो मैं मैं आखे साड़ी ना मैडम सर देखिये ना मशीन है तो क्या कुछ भी बोलती रहेगी और इसका बगग हम सुनते रहेंगे नहीं लेकिन कृष्मा मैडम ये सही बोल रहे है ना मीरा जी तुम चुप्रा बिल ले ना मैडम सर मतलब कुछ तो सोथ समझ के बोले ना मीरा को बोलो तुम्हें बाहर फेक कर आए गोद में उटा कर बाहर फेक तो ठीक है ओके मीरा ने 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 मीरा थी टन अबाउट रहें थेंक यू जयहिन सर जयहिन इस तरह की सीच्वेशन आए उसको हैंडल करना आपको सिखाना है समझ गई हैं और इस तरह की ट्रेलिंग में तो इस तरह की समझ्याएं आती रहेंगी तो समझ्याओं को फेश कीजिए मीरा को सिखाईए और मलखानी को समझाईए सर हमने समझाने की बहुत कोशिश की लेकिन कोई फाइदा नहीं है वो जान बुचकर हमारे साथी सारे खेल खेल रही है और मीरा को ट्रेनिंग देंगी और इस सिच्वेशन को सॉल्फ करेंगी हाँ सर हम भी यही कह रहें कि एकदम सही समय मीरा को सब कुछ समझाने का उसको सिखाने का अब क्या है वो खुद से केस सॉल्फ करेंगी तो बहुत चीज अपने आप सीख लेंगी ना सर मलखानी को साडी का महत्व समझाना बहुत जरूरी है सर और वो मीरा करेंगी तो बहुत अच्छा होगा ना खुद से कूदेगी तो तैरना भी सीख जाएगी अब समझा है हमारी बात को सर केस सॉल्फ करेगी ना तो बहुत कुछ उसको अपने आप समझ में आ जाएगा बिल्कुल ठीक का है करिश्मा सिंग ने ऐसा ही होना चाहिए अजिना मलिक जी सर मीरा को इस केस को हैंडल कर खुश क्या किया ये करिश्मा सिंग माफ कीजेगा मैडम सर पर ये टीन का डबबा जो है ये दूद पीती बच्ची नहीं है कि इसका उंगली पकड़ कर हम इसको सिखाएं ना इतना मजबूर इतना चौकस मशीन है खुद से केस सॉल्फ करेगी तो पता चलेगा कि कि इतना अगर ये जीत गई तो आपकी जय जयकार और अगर हार गई तो फिर से गवार डिपार्टमेंट को भी पता चलना चाहिए कि उन्होंने जो ये टीन का डबबा भी जाना इंसान की जगा लेने के लिए ये काका बबन डर्मा चाता है सुबा हो गई बिल्लू जी लेकिन मेरा जी के मुझ से गुड मॉनिं बिल्लू जी नहीं सुना हो कां तरस रहे मेरा जी अपने टेबल बे होगी अब मेरा जी मेरा जी अप कहा गए है याँ चारजिंग के लिए गई होगी अब मेरा जी आ गई गई जीते, एक दरी प्रेमी का दिल तोड़ा है तुन्हे, मैं तुम्हें शाब देता हूँ, तुम्हारी शादी कभी नहीं होगी तुम्हारा शाब अभी से शुरूर, संतो जी एक बात बतानी है आपको, जीते को ना आपके लेपटप का पासवड पता एह, है, हुआ, है, छंतो जी एह, ने पाली नेवला जूट बोल रहा है शर्ष ने टकला दानाव आपके पिछा अफ़ा हा लाट खोला था इसलिए, पिलो-धे, तुम्हार एश्र ऐस, नीर रङस, पनीया कश़ अधरर खनीतो अपस में लए रहे उस मशीन के दब्बे के लिए हम औग लगे इस कल्मुई को जब से ये टीन की चुड़ा लाई है ना थाने के परिवार में फूट पड़ गई है अरते ही पहले थाने के सुक्षान्ती खागे अब बताने आगे-आगे क्या-क्या खाएगी और पुष्पजी मशीन है वो सिफ बिजली खाती है तुम तो पक्का लपड़ खाओगी का चल ला है? जहिन मैडम मैडम यह संतुची का लैपटप ए न इसका पासवर्ड चीते को पता है और इसके पीछे लैपटप खोल दिया और वो लाई पूटे के तिक लिए अपस में लड़े है सब हम ऐसे हजार आएंगे और हजार जाएंगे डबबे समझ जो हमारी बात को हमें आपस में एकता बनाए रखनी है आपस में प्यार बनाए रखना है ऐसे तीन के डबबो के लिए हमें लड़ना नहीं है समझे हमारी बात को का है वो टीन कडबबा? कीजर है? माडम सर की केबिन में माडम सर उसे साडी का महत्व समझा रही है तो माडम सर भी ना का जरूरत उसको समझाने का अमा वो खुद निप्टेंगी ना अपना माडम सर को रोखना होगा मीरा, मिस्स मलखानी से पहले तुम्हें जो है साडियों की इंपोर्टेंस समझाना बहुत जरूरी है एक काम करो साडियों से रिलेटेड जितनी भी इंफोर्मेशन मिलती है सब कुछ कलेक करो उसे अच्छे से समझो और फिर हम बताते हैं की क्या करना है, क्लियर? ओके माडम सर जैन माडम सर जैन माडम सर, का करना है साडिवले मामले का? भाही, जो DSP सर की ओडर है, थैंक्स तु यू अब ये केस मीरा हंडल करेंगी तो बस उसी से रिलेटेड कुछ डिसकास कर रहे थे एनिवेइज हमें भी निकलना होगा, बहुत जरूरी मीटिंग है जैन माडम सर जैन आईये मीरा माडम आपको समझाते हैं हम की ये जो मलखानी है, इसको का और कैसे समझाना है, हाँ? आँ हमार सा तो ओके और ये समझना है कि साड़ी हमारे लिए बहुत माइने रखती है, साड़ी मेनारी लगती है सबसे प्यारी अच्छा ऐसा चौथी कक्षा का ऐसे सुना कर समझाओगी तुम सबको, तुमको लगता है मलखानी तुमारा बात समझ जाएगी? मेरे डेटा के हिसाब से समझाया ऐसे ही जाता है अमा लेकिन निर्भर करता है ना किसको समझा रही हो ऐसे हर कोई समझ जाएगा तो क्या बात थी? ऐसे हर कोई नहीं समझता है, सब का दिमाग ना अलग-अलग होता है सब अलग-अलग तरीका से समझते हैं ये जो मलखानी है ना ये ऐसे समझने वालों में से नहीं है कि तुम्हारा ये चौथी कक्षा का साडी निभंद इसको कुछ तूसरे तरीके से समझाना पड़ेगा समझ जो हमारी बात को, वो हम तुमको समझाएंगे मैं समझी नहीं और किस तरीके से समझा सकते हैं, प्लीज एक्स्पेइन हम समझाएंगे तुमको पूरे डेमो के साथ, तुम टेंशन मत लो, बिल्ले हम, जी ओ, मीरा जी, गुद मॉर्निंग इस गुद आफ्टनून, बिलू जी ओ, बिलू जी ओ, मैं गाएंगे हमाओ, जादे इंसान से केखड़ा होने का जरूरत नहीं है, समझे हमारी बात को अगवाब, ठैक्स लॉड मेरी जिन्दगी में मिराजी को अलाट करने के लिए मिराजी, ठैक्स, ठैक्स और करिश्मा माडव, जिन्दगी में मिलने वाली पहली इज़त की किमत, आप क्या जानो अब समझ में आया जो हम समझा रहे थे समझ गये, एक दम, क्लियर, कट ऐसे समझाते हैं, इसको कहते हैं कंटाप जब पड़ता है ना, तो सब अपने आप समझ जाते हैं, समझी तूं? कैसे संझाते हैं, बताओ हमको पर आप हैं तो इन्हें कुछ समझाया ही नहीं भही ना, नहीं समझाया है तो इतुना समझ गे, तो कितना समझ जाते तुमको भी ऐसी समझाना एक फुल टॉस कंटाप मार के, कैसे? ऐसे समझाते हैं, फुल टॉस कंटाप लगा कर, बहुत बढ़िया, ऐसी समझाना गा ने, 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 आप रुकिये भाई सब, आप क्या कह रहे है ना, हमें तो कुछ समझ महीं नहीं आ रहा है एक मिट, एक मिट, एक मिट, मीरा जी, जर आप समझाएंगी, यह होम लोन के बारे में क्या कह रहे है, हमें तो कुछ समझ महीं नहीं आ रहा है जरूर, अभी समझाते हूं, अभी-अभी सीखा है रुक जाओ मीरा यह क्या करने वाली थी तो? अभी बताती हूं, माडम सर नई, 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 नउ किसने सिखाया यह? करिश्मा मैडम ने, उन्होंने कहा कि ऐसे ही समझाते है, फुल टॉस कंटाप लगाकर मिसिस मलखानी को भी ऐसे ही समझाना है, कंटाप लगाकर करश्मा सिंग जी माडम सिर्ड क्या सिखाया अपने इसे डिपार्टमेंट ने भरोसे पर जिम्मेदारी पर हमें इस मशीन को यहां भेजा गया है और आप इसरा की बचकानी हरकते इसे सिखा कर इस पूरे एक्सपरिमेंट का मजाग बना रही है हमारा भरोसा तोड़ रही है शरुवाद तो अनों नहीं किया माडम सिर्ड एक तीन के डबबे को यहां इनसानी रूप में भेज दिया यह जो आइडिया है यह मजाख नहीं है तो का है आप हमें बताइए और उस थाने में भेज़ा है जिसमें पंखा तक ठीक से नहीं चलता है दर्वाजा है तो ताला नहीं है नल है तो फानी है बलभै तो बिजली नहीं है दूटी है तो तो साइलरी यहीं है वाह यह तेम के डबबे को बेज ढ़ेज़े की भईया इनको अब दूटी सिखाओ यह मजअ के मादम सिर्ण बताई Yakूश्या हम ne a Earth कुम्ने किसी का मज़ाग नहीं थिधाग नहीं किया बाकी आपको जो आगे ठीक लगे, क्योंकि हमें नहीं लगता है कि यह आगे आने माला फ्यूचर है, गोल्डन फ्यूचर, ऐसे टीम के डबबे पे रखा जाएगा हमारा फ्यूचर का बुनियाद, जिसे कुछ समझ में नहीं आता है, अगर आप इस टीम के डबबे के सा अगरे ताएग कर चुकी है, माडम सर्, आपने न्यूज देखी? नहीं, क्या हुआ? एक सिर्मारम सर्, यह देखे एगे बटरफ्लाइ क्लब में हुई घटना को देखते हुए, शहर के बहुत से रेस्टरेंट और क्लब ने अपने आसारी में आने वाले कस्मर को बैंक कर दिया है, वाह, बहुत, बहुत, बढ़िया, क्या काम की है, अमीरा, तुमने, वेरी गुड, थैंक यू, देख रही हो, तुम्हारा जहर कैसे पूरे शहर में फैल रहा है, देख रही हो, सब जगा साडी बैन हो रहा है, होना ही था ना, जब एक पुलिस बोलेगा अपने अपने तरीका से समझाएंगे, और ऐसा समझाएंगे ना, कि इसके आगे आने वाली साथ पुष्टे साडी पहन कर पैदा होंगी, नई करिश्मा सिंग, हम जो भी करेंगे, काईदे और कानून में रह कर करेंगे, अब हम कोई तरीका निकालेंगे इस मलखानी को समझाने का अपने तरीके से माता की टोकरी आईए, आशिरवाद ले लो अब आपसे क्या छुपा है, आप तो जानते थाने में क्या चल रहा है हाँ माते, चाहिए उधारी पर उधारी बढ़ती ही जा रही है और मा बिर्याने के पैसे फी नहीं मिलता है, तुन रही हो ना मा बग मा, आप आप हमारे थाने को ना इस कठिन परिस्तितर चे बाहर निका लिए बस हम कुछ नहीं जानते बोलो आपे माता की जे, चलो चलो आओ, सब लोग आशिरवाद लो माता से हे माता, मेरे कॉटर का नल ठीक करते ना बस हे माता, हमको इतना बिजोड पलंबर बना दीजिये ना कि हम संतु जी के कॉटर का नल ठीक कर पाए और माते हमारी बिर्यानी के पैसे चुकता करवा दो फिर आगे से हर एक बिर्यानी पे बदनाम चाहर प्री में पिलाएगा एंब, माते हुआ... ए अम्मे माते... मीरा जी कुई इसी थाने में रखना क्या रिक तो लिटीजिवारे द्टरशमा मीरा माड़ Faiko, आप आये, आये म माता को प्रणाम कीजिये माता से आशिर्वाद लीजिये आये मेरा जी ये कौन है? ये, ये अम्बे मा है पूरे संसार की मा जब जब दुनिया में पाप पढ़ जाता है न तो दुष्ट पापियों का नाश करने के लिए वो प्रकट हो जाती है फिर भी कुछ दुष्ट राक्षास जिन्दा बज जाते है और कुछ लाप्नाप को पासफ़र चोरी कर लेते हैं हाँ शुसन भक्तों के लिए मम्ता महिमा और दुष्टों के लिए उनका सर्वनाश प्रकट है कर दुष्टों के लिए प्रकट है